चलिए तो बात करने वाले हैं Jindal steel and power limited के बारे में। बड़ी हलचल अब आपको जिंदल स्टील एंड पावर के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। उसके पीछे जो बहुत बड़ा योगदान दिखाई दे रहा है वो वर्ल्डन का है, क्योंकि वर्ल्डन ने अब पूरी ताकत झोंक दी है और लगभग 96.42% इक्विटी यहाँ पे एक्वायर करते हुए नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों ओवरऑल अब impact Jindal steel and power के शेयर के अंदर हम लोग को पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि कितना बड़ा अमाउंट जो है यहाँ पे होने वाला है, तो 7,401 करोड़ रुपए ऑफर करने वाले हैं। तो ये पैसा जिंदल स्टील पावर लिमिटेड के पास में आएगा, तो उससे और भी ज़्यादा स्थिति मजबूत होती हुई नजर आ सकती है। तो देखिए यहाँ पे जो बाकी की फॉर्मेलिटीज़ हैं वो पूरी हो चुकी हैं और वर्ल्डन प्राइवेट लिमिटेड क्या काम करती है, ये एक इन्वेस्टमेंट होल्डिंग कंपनी है, तो इन्वेस्टमेंट करती है काफ़ी सारी लिस्टेड कंपनियों के अंदर। तो दोस्तों कल के दिन तो स्टॉक के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल चुकी है, लगभग एक परसेंट से ज़्यादा की गिरावट स्टॉक के अंदर देखने को मिली। पिछले एक महीने की जो एक्टिविटी दिखाई दे रही थी, चार सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक बार बार जाता है और वहाँ से इसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। नीचे की बात करते हैं तो तीन सौ साठ के आसपास जाने के बाद में इसके अंदर हम लोग को तेज़ी का माहौल बनने लगता है। तो हाल फिलहाल में तो यही एक्टिविटी इसी स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है। छः महीने के अंदर लगभग साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल चुकी है। एक साल की बात करते हैं तो उनतालीस परसेंट का मूवमेंट आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिला। पाँच साल की बात करते हैं तो चार सौ पाँच परसेंट के रिटर्न आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं। तो देखिए छोटी छोटी खबरें कहीं ना कहीं एक बड़ा रूप धारण कर लेती हैं और हो सकता है कि ये बड़ा अधिग्रहण एक अहम भूमिका निभाता हुआ नजर आए Jindal steel and power limited के अंदर। अब देखिए नया साल शुरू होने वाला है, तो अब तैयारी किस तरीके से करके चलें, नियर टर्म्स में, लॉन्ग टर्म्स में कौन से वो टारगेट हैं जो कि ये स्टॉक टच करता हुआ नजर आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि दिसंबर 2022 तक का जो आउटलुक है, यहाँ पे तीन रेंज देखने को मिल रही है, हाई रेंज, मीडियम रेंज और लो रेंज। हाई रेंज की बात करते हैं तो नौ सौ अठारह रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, एक सौ अड़तालीस परसेंट की तेजी करंट प्राइस से दिखाई दे सकती है। इसी तरीके से मीडियम रेंज की बात करते हैं तो पाँच सौ सड़सठ रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है, यानी कि करंट प्राइस से तिरपन परसेंट की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकती है। और अगर लो रेंज की बात करें तो चार सौ तैंतीस रुपये तक के लेवल आपको इजीली इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए खरीदारी करते वक्त सिर्फ एक ही बात आपको अपने माइंड में रखनी है, वो है कम कम शेयर और नीचे की तैयारी। स्टॉक के अंदर बराबर ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न आपको दिखाई देते रहेंगे, लेकिन नीचे की तैयारी करके चलेगा। स्टॉक के अंदर जब ट्रेंड हम लोग को पॉजिटिव देखने को मिलता है तो एक ऐसे प्राइस के आसपास हम लोग का एवरेज बन के आता है कि वहाँ से अच्छा खासा मुनाफा हमें देखने को मिलता है। इसी तरीके से फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करते हैं तो यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू 2018 के बाद में 2019 में तेजी देखने को मिली, 2020 के अंदर गिरावट, लेकिन 2021 के अंदर वापस से ट्रेंड में दिखाई दे रहा है, बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। प्रॉफिट के अंदर भी तेजी देखने को मिल रही है, इससे पहले प्रॉफिट गिरता हुआ नजर आया था, तो यहाँ से भी मजबूत संकेत निकल कर आ रहे हैं। देखिए सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है किसी भी कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स। तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी कितनी है, sixty point four seven percent के आसपास दिखाई दे रही है, लेकिन दिक्कत यही है कि प्लेज होल्डिंग भी इसके अंदर है, लगभग 23.88% की प्लेज होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है और पिछली बार 23.89% के आसपास होल्डिंग थी। तो देखिए प्लेज होल्डिंग के अंदर प्लेज शेयर्स की संख्या कुछ कम होती हुई नजर आ रही है, तो यहाँ से मजबूत संकेत देखने को मिले हैं।
म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर खरीदारी देखने को मिल रही है। डीआईएस की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर बिकवाली देखने को मिल रही है। और अगर एफआईएस की बात करें तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर बिकवाली देखने को मिल रही है। रिटेल निवेशकों की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले वाले क्वार्टर में लगभग 14.51% की होल्डिंग थी और इस बार बढ़कर 14.64% के आसपास होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। तो ओवरऑल इंपैक्ट पॉजिटिव और कंपनी की जो वास्तविक स्थिति और साथ ही में जो लेटेस्ट न्यूज़ इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है वो आपके सामने रखी है। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है ताकि इन फ्यूचर इसी तरह के कंटेंट इस चैनल पर पब्लिश होते रहें। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। साथ ही मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.